सब सब बड़ी बात यहां के रहने वाले पढ़े समझाता है आप यह सीजी डीवी कैमा चेक कीजे डाइसो सा चार सो लोग यहां पर डेली नमज पढ़ने आ रहे हैं हजदवानी नगर निगम शेत्र के नेनिताल रोड में आवासी कॉलोनी में मकान के पुनर निर्मान के नाम पर अवैद रूप से मस्जिद बनाने का मामला सामने आया है इसके बाद हिंदू संगटनों के लोग मौके पर पहुँच गए और कारवाई करने की मांग करते हुए नारे बाजी करने लगे आधी रात को हुए बवाल के बाद पुलिस प्रशासन के अधिकारी भी मौके पर पहुँच गए नमाज पढ़ाने वाले मौलवी को भी बुला लिया गया हिंदू संगटनों के लोग और स्थानी निवासी कथित मस्जिद में आने वाले योकों पर लड़कियों से छेड़चाड का आरोब भी लगा रहे थे उनका कहना था कि उनकी शिकायत पर भी प्रशासन ने कोई कारोवाई नहीं की पुलिस अधिकारियों ने किसी तरह मामला शांत कराया ही था कि आधी रात में ही दूसरे समुदाई के लोग भी कोतवाली पहुँच गए कोतवाली का घेराव कर मारपीट करने वालों के खिलाब कारोवाई की मांग करने रगे पुलिस अधिकारियों को उन लोग को समझाने में पसी ने चूट गए सिटी मजिस्ट्रेट रिचास सिंग के अनुसार नेनिताल रोड में आवासी कालोनी में एक व्यक्ति द्वारा मकान पुनर निर्मान की आड में मस्जित का स्वरूब दिया जा रहा था जिलाप रशासन और पुलिस की टीम ने निर्मान कारिये रोब कर मकान को सील कर दिया है जाश परताल में पता चला है कि भूमी नजूल की है फिलाल पुलिस ने दोनों पक्षों को समझा कर शांत कराया है फिलाल पूरे मामले में पुलिस के कोई भी आला दिकारी कुछ भी कहने से बच रहे हैं भावनेत पंडित, ETV भारत, हल्दुवानी